भारत और ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला 17 को शुरू होने वाला है। अब कंगारू और शेर आमने सामने। अच्छा, हर बार जब मुकाबला शुरू होता है तो कंगारू को क्या है कि वो mind games खेलना शुरू कर देते हैं। तो उनके कप्तान स्टीव स्मिथ ने ये बोला है कि Virat Kohli को हमें शांत रखना होगा अगर मैच जीतना है। अब शांत बल्ले से रखना है या कैसे रखना है, क्योंकि ये, ये उनकी जो वाणी है ये हमें तो समझ नहीं आई। तो इसको समझने के लिए आज हमारे पास दो खास गेस्ट हैं, विक्रांत सर और राहुल सर। तो आज आज तक लाइव में हम इनसे बात करेंगे और देखते हैं कि स्टीव स्मिथ का ये कहना जो था वो किस सेंस में बोला उन्होंने।
राहुल सर,
आ, उन्होंने ब-, शायद से दे-, पिछली बार जब ऑस्ट्रेलिया यहाँ थी, अ, टेस्ट सीरीज़ के लिए काफ़ी गहमा गहमी हुई थी, म, एक ब्रेन फेड भी हुआ था। I just hope कि वो, अ, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी शायद से ब्रेन फेड ना हुआ हो उनका और उन्होंने वहाँ पर ये बोल दिया हो कि विराट को शांत रखना होगा। वो कैसा है ये हमें जैसे बोलते हैं रीड बिटवीन द लाइंस। अब या तो उनको बल्ले से शांत करना चाहते हैं वो, या चाहते हैं कि उनको अ, अ, मैच ऐसा हो, उनकी परफॉर्मेंस ऐसी हो कि वो विराट को शांत कर दे, जो शायद से, अ, अभी मुझे थोड़ा मुश्किल लगता है। ये विराट का पसंदीदा फॉर्मेट है वनडे Cricket, और, अ, और रन ब-, और सबसे बड़ी बात, अ, दो बैक टू बैक सेंचुरीज मारी थी, अ, लास्ट दो ओडीआईज में।
और वो रन बना के आ रहे हैं श्रीलंका में, बिल्कुल डाउन है वहाँ।
वो ये टेस्ट सीरीज से और, अ, जो टेस्ट सीरीज में विराट दिखे थे और जो इस ओडीआई में, ओडीआई सीरीज में दिखेंगे, मेरे हिसाब से उसमें ज़मीन आसमान का अंतर होगा। कॉन्फिडेंस है इंडियन टीम पे, और विराट ने पहले भी एक बार, अ, कहा था कि उस ऑस्ट्रेलियन टीम में मेरा कोई दोस्त नहीं है।
हम्म, नहीं, मुझे लगता है कि अगर आप राशिका देखें, एक्सटेंशन नहीं मुझे लग रही है, क्योंकि वो टेस्ट सीरीज भी जिस तरह से शुरू हुई थी, आकर स्टीव स्मिथ ने पहले ही कह दिया था हम तो बच्चे हैं, हम तो अंडरडॉग्स हैं, हमें तो खेलना नहीं आता, लेकिन दे हैड कम प्रिपेयर्ड। देखिए ये हमें मानना पड़ेगा क्योंकि उन्होंने भारत को तंग किया था। बट उसके बाद जो वर्बल, uh, क्लैशेस हुए, लड़ाई मार कुटाई, ब्रेन फेड और ये और वो, कोई चीटिंग, गेम्समैनशिप बहुत ज़्यादा हो गई थी, जो कि होता है। भारत ऑस्ट्रेलिया के आप Cricket उठाकर देखें, ये भारत पाकिस्तान से एक स्टेप आगे चले गए हैं, uh, in terms of aggression, in terms of लड़ाई झगड़े और in terms of quality of खेल भी। तो क्योंकि दोनों टीमें जो एक दूसरे से खेलती हैं ना, अपने खेल के स्तर को ऊपर ले जाती हैं। और उसके बाद जब सीरीज खत्म होने वाली थी तो स्टीव स्मिथ ने कहा हम तो दोस्त हैं, हम तो भाई भाई हैं, इंडियन ऑजीज भाई भाई, क्योंकि आईपीएल स्टार्ट होने वाला था। तो विराट ने उस वक्त कहा था मेरा भाई कोई नहीं है, मेरा दोस्त कोई नहीं है। भाई सीरीज में आप गाली देते रहे एक दूसरे को, आज आप आईपीएल से पहले भाई हो गए। तो मुझे ये लगता है कि शायद ये एक्सटेंशन ही होगी। आप देखेंगे ये, ये जिस तरह से वो मीठी मीठी बातें कर रहे हैं ऑस्ट्रेलियंस, वो वैसे नहीं होगा। पहला गेंद जब डलेगा ना तो ऑस्ट्रेलियंस एक कदम पीछे जाएँगे ना ही भारत जाएगा। और, अ, शायद वो विराट को उकसा रहे हैं, क्योंकि एक चीज़ ज़रूर हुई थी, अ, राहुल, अ, विराट को जब उन्होंने उकसाया था और जिस तरह विराट के जहन में वो घुसे थे और विराट को गुस्सा दिलाया, विराट, उम, अग्रेशन दिखा रहे थे, विराट के रन नहीं बने थे उस सीरीज़ में, विराट के रन नहीं बने थे। और मुझे लगता है कि ऑस्ट्रेलिया शायद ये एक चांस ले रहा है कि फिर से विराट को कहते हैं ना कि हल्का सा वो आप उकसा दो, अ, विराट, अ, फिर तैश में आ जाएं, क्योंकि इस फॉर्मेट में जैसे राहुल ने कहा ये उनका फॉर्मेट है। वनडे में, टी ट्वेंटी में शायद डॉन ब्रैडमैन ही है वो। लोग कहेंगे कि तेंदुलकर की क्वालिटी ऑफ बॉलिंग जो वो खेलते थे डिफरेंट थी, वाकई में डिफरेंट थी, लेकिन किसी बैट्समैन का कसूर नहीं होता कि आज वनडे में आपको गेंदबाजी कमज़ोर दिख रही है बनस्पत नाइन्टीज़ या एटीज़ में। तो मेरे ख्याल वनडे के डॉन ब्रैडमैन वही है यार, डॉन ब्रैडमैन वही है जो जो मैच बैटिंग करने जाए वो जिता कर आए, वो उसके माइंड में कैलकुलेटर हो और हाथों में कंपस हो, तो वो चीज़ विराट में है। लेकिन मुझे लगता है कि स्टीव स्मिथ शायद एक चांस ले रहे हैं कि पंगा ले लें, अगर विराट ने रिएक्ट कर दिया, वो दब गए तो ठीक है, नहीं तो ये भी कई बार होता है ना, it can counter effect also. हो सकता है कि वो खूंखार शेर जो है
मुझे तो यही लगता है सर कि मतलब विराट दबने से ज़्यादा मुझे लगता है और उठ के आएंगे, क्योंकि हाँ दबा देंगे।
दबा देंगे।
अब जैसे वो श्रीलंका में लंकन्स का दहन करके आए हैं, वैसे ही अब कंगारुओं की बारी है पिटने की। सर
नहीं बिल्कुल, और जैसे आपने बोला कि कि ये उनकी गलती नहीं है अगर उनको वो पहले पुराने एरा में पैदा नहीं हुए, अब कोई आईआईटी का इधर कोई एग्जाम देगा, अब उसकी गलती नहीं है कि कोई उसको बोले कि भाई अगर तुम पहले दिया होता तो मैं मानता कि तुम यहाँ पे तुम्हारी पोजीशन जस्टिफाइड है। वैसे ही इसमें विराट की कोई गलती नहीं है। और दूसरा ये है कि ऑस्ट्रेलिया की ये फितरत रही है शुरुआत से कि वो जितना ग्राउंड में परफॉर्मेंस देके खेल सकते हैं, वैसे ही वो mind games भी बहुत अच्छे खेलते हैं। और ये हमेशा से रहा है, चाहे ओवर the years हमने इतने सालों में देखा है, बिहाइंड द सीन्स उनकी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन मीडिया को आप काफ़ी आपने देखा, आपने ट्रैवल बहुत किया, आपको ऑस्ट्रेलियन मीडिया के थ्रू काफ़ी ऑपोजिशन पे प्रेशर बनाया जाता है। तो ये बट यहाँ पे इस वक्त शायद से टेस्ट सीरीज़, जैसे आपने कहा, टेस्ट सीरीज़ और ओडीआईज में बहुत डिफरेंस होगा। और ये भी आ, ये देखना होगा कि ऑस्ट्रेलिया का खुद का मोराल कैसा है अभी, क्यों? क्योंकि वो बांग्लादेश से पहला टेस्ट हारे थे और दूसरा टेस्ट हालांकि वो अपने लिए एक जीत बोल सकते हैं, बट बांग्लादेश की रैंकिंग और ऑस्ट्रेलिया की रैंकिंग में ज़मीन आसमान का अंतर है।
नहीं, वो मैच ही फंसा हुआ था, वो सेकंड इनिंग में आपके रन ना बनते तो आप वो टेस्ट मैच भी हारते और दो शून्य से सीरीज भी हारते।
और
और देखिए ऑस्ट्रेलिया क्या है, ऑस्ट्रेलिया के पास बॉलिंग नहीं है, मिचेल स्टार्क और हेजलवुड का ना होना बहुत बड़ी बात है। और बैटिंग ठीक है उनके पास है, उनके पास मैक्सवेल, वार्नर, फिंच और स्टीव स्मिथ खुद बड़े शानदार बैट्समैन हैं। लेकिन जिस तरह की पिचेज यहाँ पर India में होंगी, ऑब्वियसली मुझे लगता है कि दोनों टीमें चेज ही करना चाहेंगी। India भी चेज करना चाहेगा, वो भी चेज करना चाहेगा। 2014 में India ने दो बार साढ़े तीन सौ चेज कर दिए थे, हो सकता है एक आधे मैच में अगर सवा तीन सौ के करीब ऑस्ट्रेलिया भी चेज कर दे, बट India के पास बॉलिंग बेटर है। मेरा ये मानना है कि इन कंडीशंस में India के पास बॉलिंग बेटर है। They've got better fast bowlers. Umesh और शामी ऐसे बॉलर नहीं है आपकी आए और वो पिट जाएंगे, वो विकेटें भी लेंगे। और जो तीन स्पिनर्स भारत ने ट्राई किए श्रीलंका में, मुझे लगता है that is the way forward, क्योंकि अश्विन जडेजा ठीक है अरसे से खेल रहे हैं, तजुर्बा भी है, सब कुछ है, लेकिन यार आपको कभी-कभी गंगा गए गंगा राम, जमुना गए जमुना दास के लिए तैयारी करनी पड़ती है।
आपको कभी जाके ये सोचना पड़ता है कि ये जो हम कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं। अश्विन मुझे लगता है कि वनडे Cricket शायद अब वो सूटेबल नहीं है, क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी में यार राहुल उनको वो इम्पैक्ट नहीं था और विराट ने उनको ड्रॉप करना 11 से तभी से शुरू किया था। तो आज ये कहना जो खिलाड़ी वनडे में ड्रॉप हो रहा था 11 से, आज उसको आराम दिया गया है, I think they trying to fool the knife, ऐसा नहीं है।
मैं आपसे एक बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन पूछूंगा कि क्या अश्विन ने अपना आखिरी वनडे खेल लिया है?
लॉजिकली हाँ, uh, इसलिए क्योंकि जो आपने फिटनेस का पैरामीटर्स रखे हुए हैं, फिटनेस का क्या मतलब है? आप कहें यो यो टेस्ट, आप एथलीट तो हैं नहीं, तो फिटनेस का मतलब है कि क्या आप 50 ओवर बैटिंग कर सकते हैं वही एजिलिटी के साथ, जब आप 10 ओवर डालें आप, आप उस तरह से गेंद कर सकते हैं, और आपकी fielding, And unfortunately Ashwin की फील्डिंग जो है उनके अगेंस्ट जाती है।
fielding.
अश्विन क्या है, कई बार आपकी एक स्किल इतनी ज़्यादा हो जाती है कि आप बाकी चीज़ों को कॉम्पनसेट कर देते हैं। तो अश्विन जो पहले थे वो 3 विकेटें 4 विकेटें ले रहे हैं, वो जीरो भी बनाए बैटिंग में, 4 चौके भी छोड़ दे तब भी वो टीम के लिए ज़रूरी थे, लेकिन अब उनको विकेटें नहीं मिल रही थी। अब मुझे नहीं पता कि उनको ड्रॉप करने के कारण उनका कॉन्फिडेंस गया है या कॉन्फिडेंस ना होने के कारण उनको ड्रॉप किया गया, बट वो कॉन्फिडेंस जाने के बाद मैंने देखा है राहुल उसमें उनकी, उनकी वो, अ, गेंदबाजी में वो पैनापन नहीं है। और अगर आप 15 से 40 ओवर के बीच विकेटें नहीं लेंगी आपकी टीम, दोनों एंड से स्पिनर्स आपके बॉल डालेंगे, विकेटें नहीं लेंगे, तो आप रन कैसे रोकोगे भाई? आपने इंग्लैंड में अगर 2019 में वर्ल्ड कप खेलना है तो वहां पर भी इन पिचेस पे आप सवा तीन सौ, साढ़े तीन सौ तो देख रहे हैं, तो अगर आपके स्पिनर्स ही विकेटें नहीं लेंगे तो फिर आप, आप क्या करेंगे? और मेरा ये मानना है कि ये जो सर्कल के रूल्स हैं, आप किसी ज़माने में था ना कि 7 बैट्समैन खिला लो, I think it's the other way round. आपके पास अगर 5 स्पेशलिस्ट बॉलर्स हैं और किसी एक का ऑफ डे ना आए तो ही आप जीत सकते हैं, क्योंकि एक गेंदबाज का ऑफ डे हुआ और ये जो सर्कल में फील्डर्स हैं, राहुल मैंने देखा इंग्लैंड में यार, वो कप्तान के लिए बड़ा मुश्किल होता है कि आप फील्डर कहाँ कहाँ से निकालें। मतलब सर्कल के बाहर अगर आप एक कम और फील्डर कर देंगे तो मुझे लगता है कि बहुत मुश्किल हो जाएगा। और अश्विन मुझे लगता है बस जडेजा परहैप्स यस, क्योंकि जडेजा की ताकत है फील्डिंग, वो फील्डर बड़े अच्छे हैं, बट अगर ये लोग इसी तरह से परफॉर्म करते रहे, you never know. और जडेजा ने कभी बैट से रन नहीं बनाए हैं वनडे Cricket में। देखिए आप ऑलराउंडर हैं, आप बैट से रन ना बनाएं तो फिर बड़ा, आप, आपके खिलाफ जाती है वो बात।
बट, uh, जैसा आपने ज-, और स्पेशली अगर Virat Kohli जैसे कप्तान है, वो खुद बहुत हाई स्टैंडर्ड रखते हैं फील्डिंग में, तो वो चाहेंगे कि उनका शायद से पहली चीज़ यही होगी कि मेरी टीम में हर कोई उस स्टैंडर्ड को मैच करे। बट, uh, अश्विन शायद से वो नहीं।
मुझे लगता है कि विराट का कॉन्फिडेंस शायद अश्विन में उतना नहीं है। I don't know the reason, but I feel कि विराट, वनडे Cricket में तो अश्विन को उतना ट्रस्ट शायद नहीं कर रहे हैं।
और ऑस्ट्रेलिया के पास जैसे हम, अ, ऑस्ट्रेलियन टीम है, स्पिनर्स वो, अ, ठीक ठाक खेल लेते हैं इस फॉर्मेट में तो स्पेशली। हालांकि
यार आईपीएल खेलते सब यहीं पे तो 4-4 महीने तो हिंदुस्तान में ही रहते हैं उनके प्लेयर्स, तो अब तो मुझे लगता है कि वो लोकल डिशेस भी ट्राई करते होंगे, वो लोकल लैंग्वेजेस भी आती होंगी। मतलब वो जो लोग चेन्नई में ज़्यादा खेलते थे या आईपीएल की चेन्नई की टीम से, उनको तो, अ, तमिल भी बोलनी आती होगी। अब हिंदी तो दूर की बात है, तमिल भी आती होगी।
और बट आप राशिका, आप Cricket इतना, आप भी हमारी टीम से हैं, आप Cricket इतना फॉलो करती हैं, आपको क्या लगता है इस सीरीज़ में होगा क्या? लंबी सीरीज़ है, पाँच ओडीआईज हैं, उसके बाद टी ट्वेंटीज़ भी हैं, क्या होगा आप ऑस्ट्रेलियन टीम के साथ?
मुझे तो देखिए कुल मिला के सर यही लगता है कि ये जो कंगारू हैं, इन्होंने बैठ के सबने पूरी टीम ने एक साथ मैच देखा India श्रीलंका का, ये डर गए हैं अंदर से, तो अब ये डराने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ नहीं है। ये ये बस इनका डर है।
तो विराट डरेगा तो नहीं ना?
विराट नहीं डरेगा सर, विराट है, धोनी है, कैसे टीम हमारी बिल्कुल।
रोहित शर्मा?
रोहित शर्मा
रोहित शर्मा को आप डिस्काउंट कर रहे हैं शिखर धवन को because 2014 की सीरीज यार राहुल, दो मैचों में आपने 350 300 रन 60 रन चेज कर दिए थे।
रोहित शर्मा है, रोहित शर्मा है।
और रोहित का रिकॉर्ड देखें against Australia, specially in India, even in Australia, मैंने इज़ अमेजिंग. मेरे ख्याल विराट से ज़्यादा रन तो रोहित ने बनाए हैं शायद ऑस्ट्रेलिया को।
उस सीरीज़ में भी रोहित का बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन था।
हाँ, ओह डबल सेंचुरी थी एक,
और हालाँकि विराट ने एक जो आप जिस जिस आप एक चेस की बात कर रहे हैं उसमें जो फास्टेस्ट सेंचुरी मारी थी विराट ने 52 बॉल्स, उसमें भी रोहित का रोहित की सेंचुरी।
52 बॉल शायद। हम्म नहीं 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 नहीं, मुझे लगता है कि एक ही कमी दिखती है मुझे राशिका, वो ये है कि जो मैं अरसे से देख रहा हूँ कि कहीं आपकी ताकत आपकी कमजोरी ना हो जाए। मतलब आपके पास शिखर, रोहित और विराट वन टू थ्री जो हैं वो शायद इस फॉर्मेट में किसी दुनिया में टीम के पास नहीं है। बट यार वो पचास तीन आउट वाले दिन मुझे डराते हैं। मुझे पता है कि अगर ये तीनों बत्तीस पैंतीस ओवर तक खेलेंगे तो भारत साढ़े तीन सौ पौने चार सौ भी बना देगा, बट जिस दिन पचास तीन आउट हो जाएँगे उस दिन की मुझे फिक्र है, क्योंकि धोनी पाँच पर आएँगे और धोनी ने बड़ी शानदार बैटिंग की है श्रीलंका में, बट ये थोड़ी डिफरेंट सीरीज होगी। दूसरा ये है कि मैं मानता हूं कि विराट के एल राहुल को चार नंबर खिलाना चाहते थे, बहुत वो गलत था, और विराट को चाहिए कि मनीष पांडे से ही चार नंबर शुरू करें। हाँ, छः के लिए वो केदार जाधव या जो भी ट्राई करना चाहते हैं वो ठीक है।
बट जैसा आपने बोला पाकिस्तान के साथ यही चीज़ हुई थी जो आप बोल रहे हैं कि जिस बात का डर है, चैंपियंस ट्रॉफी फाइनल पे अड़तालीस अड़तालीस पे तीन हुए।
लॉ ऑफ एवरेजेस है, कभी कभी तो आपके हर मैच में तो पहले तीन रन नहीं बनाएंगे, तो इसीलिए देखिए सुरेश रैना, युवराज सिंह, मेरा ये मानना है कि इनके टीम से बाहर निकलते ही ना वो थोड़ा सा मिडिल ऑर्डर आपका कमज़ोर दिखता है। आ, शायद आ, सुरेश रैना का चांस है अभी भी टेक्निकली, अगर वो डोमेस्टिक Cricket में खेलेंगे, रन बनाएंगे, he might just come back. Yuvraj का मुझे पता नहीं कि फिटनेस को लेकर टीम मैनेजमेंट का क्या व्यू है, बट मुझे लगता है कि मनीष पांडे को आपने बहुत ज़्यादा कंफर्ट नहीं दिया, मतलब उस खिलाड़ी को इतने मौके मिले नहीं। आपने आप आप देखिए Cricket में एक दस्तूर होता है कि जब आप पीक पर जा रहे हो आपको मौका तब मिलना चाहिए, जब आप ऊपर जा रहे हैं तब आपको मौका मिले। मेरे मेरे साथ के विक्रम राठौर थे, पंजाब से खेलते थे, और राहुल वो 95 में 1995 में ऊपर जा रहे थे, पीक अटेन कर रहे थे और उनको मौका मिला 96 में, ठीक है, वो उस वक्त जब वो नीचे आ रहे थे। तो खिलाड़ी को उस वक्त बैक करो जब वो ऊपर जा रहा है। Virat Kohli को भी बैक किया था ना किसी ने, तो इसीलिए विराट ऊपर जाते जाते फिर निकल गए। तो जब खिलाड़ी ऊपर हो, पीक पे जा रहा हो, वो इंप्रूव कर रहा है हर रोज, तो उसको आप मौका दो। जब यार वो बाहर बैठेगा ना, वो हर रोज इंप्रूव नहीं करेगा, वो इंप्रूव नहीं करेगा। हाँ, अगर वो मेंटली स्ट्रांग होगा तो he will make a come back. I hope Manish Pandey में वो एबिलिटी है कि अगर मनीष पांडे अपने आप को ठीक ठाक रखें तो I think he is a good prospect for India.
और उन्होंने अच्छा भी किया अपने आप को प्रूव करने के लिए जितना कर सकते थे, जो लिमिटेड उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिली है उन्होंने हमेशा प्रूव करा है, चाहे वो श्रीलंका सीरीज ही हो, फील्डर बहुत अच्छे हैं, quick, quick running between the wickets, अच्छे स्कोर मारे हैं श्रीलंका के लिए। जैसा आप बोल रहे हैं कि, बट आपने एक चीज़ और बोली युवराज सिंह की, हमारा एक स्क्वाड हमारा श्रीलंका से आया है, एक तीन दिलीप ट्रॉफी में खेल रहे हैं और एक हमारा India के लिए भी, एक लिए भी सेलेक्ट हुआ है। तो तकरीबन तकरीबन 45 प्लेयर्स हैं दिलीप ट्रॉफी में जो घूम रहे हैं, जो खेल रहे हैं। टीम मैनेजमेंट को या सिलेक्टर्स को युवराज इतने भी फिट नहीं लगे कि वो उसमें आ सकते।
दो दो फैक्टर्स हैं। मुझे लगता है कि युवराज अभी पूरी तरह बाहर शायद ना हुए हों, और अगर हम सिर्फ दुलीप ट्रॉफी और India ए की टीम देखें, वो I don't think should be the benchmark, because Duleep trophy तो डेज Cricket हो गई और मुझे लगता है कि डेज Cricket वो टेस्ट Cricket नहीं खेल सकते। ऑब्वियसली आप उसको बैक करते हैं जो उस फॉर्मेट में India के लिए खेल सकता है। I think fitness and age will go against him in that format. Duleep trophy में ना होना मुझे लगता है वाजिब है। India ए, अब युवराज सिंह जैसे खिलाड़ी को आप India ए में नहीं डालेंगे, मतलब वो आप उनको India ए में नहीं जाएंगे कि जाइए रन बनाइए, कि मैं रन बनाएंगे तो आप टीम में वापस आएंगे, नहीं। अब अगर युवराज को वापस आना है तो युवराज को ए अपनी फिटनेस, बी अपने रन, और तीसरा बाकी कोई फेल हो, क्योंकि जब आपकी टीम भर जाती है तो फिर आपके लिए दिक्कत होती है। वो, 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 वो जगह जब खाली हो गया, मनीष पांडे ने अगर आकर वो जगह पकड़ ली तो पकड़ ली। अब के एल राहुल ऐसा नहीं है कि उनमें एबिलिटी नहीं है, मेरा ये मानना है क्योंकि वो नई बॉल खेलने के आदी है तो वन टू थ्री के लिए बड़े अच्छे बैट्समैन है। शायद मेंटली आपकी गेम के लिहाज से चार नंबर मुश्किल होता है। चार नंबर उस दिन ठीक है जिस दिन पचास तीन आउट हो जाए, लेकिन जिस दिन उनकी बत्तीसवें तैंतीसवें ओवर में, तो ये
अनफेयर है थोड़ा केएल राहुल के लिए,
अनफेयर इस लिहाज से कि वही चोटिल हुए थे, चैंपियंस ट्रॉफी उनको ही जाना था, शिखर धवन को मौका मिला, शिखर ने क्या किया, शिखर ने रन बनाए, फिर वो टेस्ट सीरीज आई श्रीलंका वाली, वहां पे रन बनाए, तो शिखर धवन का क्या कसूर है भाई जिसको, और शिखर धवन आपके प्रूवन मैच विनर हैं, क्या राहुल में भी एबिलिटी है, बट यार you have to wait, you have to wait, but again दो साल इज अ लॉन्ग टाइम, कौन जानता है दो साल बाद क्या होगा, वर्ल्ड कप दो साल बाद है, कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा।
उनको पता नहीं। शिखर धवन बिल्कुल बिल्कुल वहां पे भी रन,
तो मुझे लगता है कि ये नहीं है कि आज जो आपकी टीम है यही वर्ल्ड कप जाएगी, या जो आज आपका प्लान ए है आपके कप्तान का, कोच का, मैनेजमेंट का, वही आपकी वर्ल्ड कप की टीम है। नहीं, किसी को चोट लगेगी, कोई आउट ऑफ फॉर्म होगा, और कोई ना कोई ऐसा एक नया खिलाड़ी आएगा नीचे से जिसको शायद हम आज नहीं देख रहे हैं, जिसे आज हम तवज्जो नहीं, हो सकता है सुरेश रैना ही वापस आ जाएं, क्योंकि मेरा मानना है कि वो छह नंबर पर जो गेम चाहिए वो सुरेश रैना के पास है। केदार जाधव बॉल डालते हैं तो सुरेश रैना भी डालते हैं, बट रैना की फिटनेस या वो मैच खेलना शुरू कर दें, he is got the ability. एक अच्छा सीजन, एक दो अच्छे महीने, एक अच्छा आईपीएल, उसके बाद पता नहीं चलता।
मुझे भी वही
तो अंदर से भूख है वो।
मेरा मेरा भी मानना वही है और हो सकता है ज़्यादा दूर नहीं हम हो सकता है हम टी ट्वेंटी में देखने को मिल जाए हमें जो भी स्क्वाड अनाउंस क्योंकि अभी जो स्क्वाड अनाउंस हुआ है वो सिर्फ तीन ओडीआईज के लिए अनाउंस हुआ है उसके बाद दो ओडीआईज और टी ट्वेंटीज़ भी हैं। तो जो मुझे लगता है क्योंकि मैं थोड़ा सरप्राइज हुआ था जब श्रीलंका का स्क्वाड अनाउंस हुआ था क्योंकि हालांकि किसी के लिए ऐसा नहीं कि किसी के साथ गलत हुआ बट सुरेश रैना का फिर भी मुझे लग रहा था वहाँ शायद से एक आउटसाइड चांस है।
बट रहेगा, मुझे लगता है आउटसाइड चांस अभी भी रहेगा। और राशिका जो है इन्होंने लंच नहीं किया, मैं आपको बता दूं। तो आप मेरे ख्याल वक्त बहुत ले लिया आपने क्योंकि इनको भूख लगी हुई है।
थोड़ी।
इजाज़त ले लें फैन से। एक बार फिर फेसबुक लाइव चैट के ज़रिए तो हम आपके साथ जुड़ते हैं। हमने आपको उस दिन भी बताया था कि दो और ज़रिए ढूंढे हमने। स्पोर्ट्स तक डॉट इन हमारी वेबसाइट है जिसमें खेल की वीडियो खबरें हमने डालनी शुरू की हैं, आप देखिए। दूसरा ये है कि हमारा यूट्यूब पे चैनल है स्पोर्ट्स तक, मज़ा आएगा आपको, आप देखिए। जैसे आज ही उस पर हमने माइकल क्लार्क और वीवीएस लक्ष्मण के साथ एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज़ किए हैं, खास तौर से स्पोर्ट्स तक यूट्यूब चैनल के लिए। तो आप प्लीज़ जाइए, सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पर तो इसी तरह से हम आपके साथ जुड़ते रहेंगे। राशिका, राहुल रावत और विक्रांत तीनों को इजाज़त दीजिए।